Hello everyone, welcome back to my new video. Blood pressure कम या ज़्यादा होना हमेशा ही रिस्की होता है। कई बार टेंशन, देर तक भूखा रहने या मौसम की वजह से एकदम ब्लड प्रेशर लो हो जाते हैं और चक्कर आने लगते हैं। और भी कई लक्षण हैं जिससे आपको महसूस हो जाती है कि आपका बीपी लो हो रहा है। लेकिन कुछ घरेलू उपाय अपनाने से पहले अपने ब्लड प्रेशर को चेक करवा कर कंफर्म ज़रूर हो जाए कि आपका ब्लड प्रेशर लो है। कुछ घरेलू उपाय है जिसे आप अपनाकर ब्लड प्रेशर को तुरंत नॉर्मल कर सकते हैं। जैसे एक गिलास पानी में थोड़ा सा नमक और चीनी मिलाकर तुरंत पी ले, इससे आपको काफ़ी राहत मिलेगी और आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल में आ जाएगा। या फिर तुरंत एक कप गर्म कॉफ़ी पीने से भी बीपी नॉर्मल हो जाते हैं। एक तीसरा विकल्प भी है, आप एक गिलास पानी में एक नींबू निचोड़ कर पी ले, इससे भी बहुत जल्द बीपी कंट्रोल हो जाते हैं। अगर लंबे समय तक आप भूखे थे, इस वजह से बीपी लो महसूस हो रही है, तो आपको ब्लड प्रेशर को सामान्य करने के लिए इलेक्ट्रॉल के पाउडर को भी घोल बनाकर पीने से राहत मिलेगी। यूँ तो लोग चॉकलेट टेस्ट के लिए खाते हैं, लेकिन ब्लड प्रेशर लो होने पर यह खास असर करती है, क्योंकि चॉकलेट में फ्लेनोल्स नामक एक रसायन पाया जाता है जो ब्लड प्रेशर को नॉर्मल करने में मदद करते हैं। या फिर जब भी ब्लड प्रेशर लो लगे, नारियल का पानी पिएं, इससे भी बीपी सामान्य बनी रहती है। जो लोग नॉन वेजिटेरियन हैं वो लोग दो मुर्गी के अंडे उबाल कर गरम गरम खाएं, इससे भी ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाते हैं। इसके अलावा एक और उपाय है, रसगुल्ले दो से तीन पीस गरम गरम खाएं, इससे भी आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है। ऐसे ही नॉलेज, हेल्थ एंड ब्यूटी से जुड़े हुए दिलचस्प वीडियो देखने के लिए मेरे वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Stay safe, stay healthy, keep watching. Thank you.